Hello everyone, welcome back to online study zone. इस वीडियो में हम देखेंगे मोस्ट एक्सपेक्टेड gk/Gs का सेट नंबर फोर और इस सीरीज़ के रिगार्डिंग आप लोगों की काफ़ी डिमांड आ रही है, काफ़ी कमेंट आप लोग कर रहे हैं कि सीरीज़ को चल चलने देना चाहिए, तो मैं आगे भी इसी को कंटिन्यू रखूँगा। बस आप लोगों से छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहिए और जो भी वीडियो इसकी सीरीज़ आएंगी, मतलब इस सीरीज़ की जो भी वीडियोज़ आएंगी उनको आप अच्छे से फॉलो करिए और इसमें जो क्वेश्चंस आपको दिए जा रहे हैं आप उनको अच्छे से याद रखिए। अगर नहीं याद रखें तो फिर प्रॉब्लम आपको होगी, क्योंकि यही सब क्वेश्चन आपको पेपर में भी देखने को मिलेगा। ठीक है, तो आप लोग अच्छे से याद रखिए। इस ये जो पीडीएफ होता है मैं Telegram पर डाल देता हूँ, आप वहाँ से चाहो तो प्रिंट आउट करा सकते हो डाउनलोड करके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जैसा कि मैंने आपको बताया था, अगर आपके पास एरिया में कहीं क्यूज़ वगैरह चलता है, चार से पाँच लोगों का ग्रुप के साथ पढ़ते हैं आप, तो वहाँ पे इसको सीरीज को आप पूछ सकते हो क्यूज़ के फॉर्मेट में, ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए और इस पीडीएफ का आप ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सको। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हम लोग वीडियो को कंटिन्यू कर दें और जिस काम के लिए आप आए हैं उस काम को कंप्लीट कंप्लीट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि किसकी अध्यक्षता में कांग्रेस के अमृतसर अधिवेशन में जलियांवाला बाग हत्याकांड की निंदा की गई थी? तो ये था आपका मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में जलियांवाला बाग जो हत्याकांड यानी अमृतसर अधिवेशन था, मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में हुआ था। अगला प्रश्न है कि भारतीय क्रांतिकारी कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना, भारतीय क्रांतिकारी कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किसने किया? तो सोमेंद्र नाथ सोमेंद्र नाथ टैगोर ने किया था। ठीक है, सोमेंद्र नाथ टैगोर। अब एक चीज़ मैं आपको और बताता हूँ, देखिए कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हर चीज़ को मैं नहीं बता सकता। जैसे कि आप यहाँ पे अमृतसर संधि देख रहे हैं, तो आपको खुद से भी थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। अगर सब कुछ हम ही करेंगे तो फिर आपको करना क्या है, तो ऐसा मत करिए। जैसे अब यहाँ पे मैंने अमृतसर अधिवेशन आपको बताया, तो आप लोग यहाँ पे थोड़ा सा जिज्ञासु बनिए कि हाँ अमृतसर अधिवेशन कब हुआ ये, तो जिसके अध्यक्षता मोतीलाल नेहरू ने किया था, तो कब किया, तो आप लोग कमेंट करके या फिर खोज करके अपने पीडीएफ में अगर प्रिंट आउट कराते हैं तो उस पीडीएफ में नोट डाउन कर लीजिए, याद रहेगा आपको। अब यहाँ पे मैंने बताया कि भारतीय क्रांतिकारी कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किसने की थी, तो सोमेंद्र नाथ टैगोर, आप मैंने यहाँ आपको बताया। तो कब की थी ये आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप यहाँ पे मेंशन करो। ठीक है, मैं सब कुछ तो बता ही रहा हूँ, लेकिन कुछ कुछ मैं पॉइंट्स छोड़ता हूँ ताकि आप लोग थोड़ा सा मेहनत कर लो। और रही बात, अगर आपसे इतना मेहनत नहीं होगा तो नेक्स्ट वीडियो से हम वो भी आपके लिए कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अगला प्रश्न है कि सम्मति आयु अधिनियम, सम्मति आयु अधिनियम किसके समय में आया था, यानी गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड लैंसडाउन, अट्ठारह सौ इक्यानवे की बात है। ठीक है, अगला प्रश्न, शैल चित्रकला की खोज भारत में सर्वप्रथम किसने की थी? शैल चित्रकला की खोज भारत में सर्वप्रथम किसने की थी? तो आर्कीबोल्ड कर आ, करलाई। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन सॉरी सही आंसर हो जाएगा आर्कीबोल्ड करलाई करलाइल।
तो सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा आर्कीबोल्ड करलाइल। ठीक है, आर्कीबोल्ड करलाइल जो थे वो शैल चित्र की खोज भारत में सर्वप्रथम इन्होंने ही किया था। आर्कीबोल्ड बस याद रखिए, उतना भी काम चल जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि महाबलीपुरम में सूर्य मंदिर बनवाए गए थे किसके द्वारा? महाबलीपुरम में सूर्य मंदिर बनवाए गए थे किसके द्वारा? तो पल्लवों के द्वारा बनवाए गए थे, पल्लवों के द्वारा बनवाए गए थे। अगला पॉइंट है कि विश्व में मक्का का सबसे बड़ा उत्पादक जो देश है वो कौन सा है? तो यूएसए। विश्व में सबसे बड़ा मक्का का उत्पादक देश कौन सा है? तो यूएसए है, ये याद रखिएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य में सबसे तेज़ी से जनसंख्या की वृद्धि हो रही है? सबसे तेज़ी से जनसंख्या की वृद्धि हो रही है बिहार में। बिहार में, ये नाम याद रखेंगे, बिहार में हो रही है। किस संशोधन के द्वारा आंतरिक गड़बड़ी शब्द को सशस्त्र विद्रोह द्वारा प्रतिस्थापित कर दिया गया? तो चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 जो है, इसके द्वारा अनुच्छेद तीन सौ बावन में जो आंतरिक गड़बड़ी जो शब्द लिखा गया था उसको सशस्त्र विद्रोह द्वारा प्रतिस्थापित कर दिया गया। किस शहर को बौद्ध ग्रंथ में मज्जिमा नि, मज्जिमा निकाय में अंगुत्तरपा के रूप में उल्लेखित किया गया? यानी किस शहर को बौद्ध ग्रंथ, बौद्ध ग्रंथ कौन सा है? उस बौद्ध ग्रंथ का नाम है मज्जिमा निकाय। ऐसा भी पूछा जा सकता है कि मज्जिमा निकाय किस धर्म का ग्रंथ है? तो बौद्ध ग्रंथ है। इसमें अंगुत्त, अंगुत्ता, अंगुत्तरप्पा, अंगुत्तरप्पा में उल्लेखित किया गया, अंगुत्तरप्पा के रूप में उल्लेखित किया गया, तो बेगूसराय जो है इसको। ठीक है, विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है दस दिसंबर को, दस दिसंबर को ये डेट याद रखिएगा। भारत में दक्कन के लावा पथ में, भारत में दक्कन के लावा पथ में मुख्य रूप से किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो मिट्टी काली मिट्टी होती है, जिसको हम लोग रेगुर मिट्टी के नाम से भी जानते हैं। फिरोज शाह तुगलक का मकबरा कहाँ स्थित है? फिरोज शाह तुगलक का मकबरा दिल्ली में पड़ता है। ठीक है, दिल्ली में पड़ता है, याद रखिएगा। हुमायूं का मकबरा भी दिल्ली में स्थित है। अकबर का मकबरा हम सिकंदरा में देखते हैं, जबकि बाबर का मकबरा काबुल में स्थित है। ठीक है, और जहांगीर का मकबरा लाहौर में स्थित है। बृहदेश्वर मंदिर को बनवाया था किसने? चोल काल में ये बनाया गया था, तंजावुर में स्थित है, तमिलनाडु के तंजावुर में स्थित है। भारत में शहरीकरण का प्रतिशत कितना है? 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में शहरीकरण का प्रतिशत इकतीस दशमलव एक छः प्रतिशत, इकतीस दशमलव एक छः प्रतिशत। टिहरी बांध किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? उत्तराखंड में टिहरी बांध भा, भागीरथी और भिलांगना के संगम पर स्थित है, भागीरथी और भिलांगना। एम एम पुंछी आयोग जो है इसका गठन कब किया गया था? एम एम पुंछी आयोग का गठन केंद्र राज्य समन सिंह है, ये आपका सत्ताईस अप्रैल 2007 को, सत्ताईस अप्रैल 2007 को। स्वामी एंड फ्रेंड्स पुस्तक के लेखक कौन है? स्वामी एंड फ्रेंड्स पुस्तक के लेखक है आर के नारायण, आर के नारायण, ये नाम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। बागला महोत्सव मेघालय में गारो जन जनजाति के द्वारा ये मनाया जाता है। और मैंने आपको कल वीडियो दिया था पूर्वोत्तर राज्यों के जो प्रमुख उत्सव हैं उनके नामों को आप याद रखिएगा। मेघालय में ये गारो जन जनजाति के द्वारा मनाया जाता है बागला महोत्सव। चलिए इसके बाद नेक्स्ट वन है मांडो महोत्सव का संबंध गोवा से होता है, मांडो महोत्सव गोवा से, और कैलपोध जो महोत्सव है ये कर्नाटक के साथ संबंध रखता है, जबकि मडई उत्सव ये छत्तीसगढ़ के साथ। तो ये तीनों आप याद रखिएगा, स्टैटिक्स के लिए इंपॉर्टेंट है। माधवपुर मेला किस राज्य से संबंध रखता है? माधवपुर मेला का संबंध है गुजरात के साथ, गुजरात। कुछ बिहार ट्रॉफी, कुछ बिहार ट्रॉफी का संबंध किस खेल से? क्रिकेट के साथ। कुछ बिहार ट्रॉफी क्रिकेट के साथ। अमृत दीवान कप, अमृत दीवान कप बैडमिंटन के साथ, बैडमिंटन के साथ, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है कि प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट को प्रक्षेपण कब किया गया था? प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट को प्रक्षेपण 1975 में किया गया था। मूसी और भीमा सहायक नदियां हैं किसकी? मूसी और भीमा सहायक नदी है कृष्णा की। कृष्णा की, कृष्णा का उद्गम कहाँ से होता है? कृष्णा का उद्गम होता है महाबलेश्वर से, महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से। भारत में प्रवाहित तीन सबसे बड़ी नदियां कौन सी हैं? भारत में प्रवाहित होने वाली तीन सबसे बड़ी नदियां गंगा, गोदावरी और ब्रह्मपुत्र। इसके बाद चौथे नंबर पे आता है कृष्णा, ठीक है। अगला प्रश्न, हरंगी, हेमावती, काबिनी, भवानी ये किसकी सहायक नदी है? तो ये कावेरी की सहायक नदी है, ठीक है, कावेरी की सहायक नदी है। किस स्तूप को पवित्र बुद्ध की गद्दी माना जाता है? पवित्र बुद्ध की गद्दी माना जाता है तो धामेक जो स्तूप है सारनाथ में स्थित है, धामेक स्तूप, इसी को पवित्र बुद्ध की गद्दी माना जाता है। नाबार्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की गई थी? तो नाबार्ड की स्थापना छठी पंचवर्षीय योजना में 1982 के अंतर्गत की गई थी। किस समिति की सिफारिश पर, ये आप कमेंट करके बताएंगे, किस समिति की सिफारिश पर कमेंट करके बताइए। अगला प्रश्न है कि एनएनपी, एनएनपी जो है क्या होता है? तो सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी कि जीएनपी में से अगर मूल्य ह्रास को घटाते हैं तो हमें एनएनपी प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है? संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है? छः वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष, जो भी पहले पूरा हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की फ्री थ्रो किस खेल से संबंधित है? तो बास्केटबॉल से संबंधित है फ्री थ्रो। अगला प्रश्न, तसोमगो जो झील है, तसोंगमो जो झील है ये सिक्किम में स्थित है। तसोंग, तसोमगो, तसोमगो जो झील है वो सिक्किम में स्थित है। इसके बाद आवर्त सारणी में बाएं से दाएं चलते हैं तो परमाणु त्रिज्या पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो घटता है, घटता है। इसी तरह से हम एक और सीरीज लाएंगे सिर्फ और सिर्फ जो कि साइंस का, ठीक है ना, साइंस का सीरीज स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट ईयर से, राइट। अगला प्रश्न, एलिफेंटा गुफा समर्पित है किस देवता को? तो एलिफेंटा गुफा ये आपका शिव को समर्पित है, भगवान शिव को समर्पित है। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि केप जो कोमोरिन है किस राज्य में स्थित है? केप कोमोरिन किस राज्य में स्थित है? तो तमिलनाडु में देखने को मिलता है Cape Comorin. A brief history of life, a brief history of life पुस्तक जो है वो किसने लिखा? तो स्टीफन हॉकिंस ने 1988 में इस पुस्तक को लिखा था।
सिली पॉइंट जो शब्द है वो किस खेल से संबंधित है? सिली पॉइंट शब्द क्रिकेट से संबंधित है, क्रिकेट, ठीक है। महेंद्र वर्मन प्रथम किस राजवंश से संबंधित था जिसे पुलकेशिन द्वितीय ने हराया था? तो महेंद्र वर्मन प्रथम का संबंध पल्लव शासक थे और महेंद्र वर्मन प्रथम की ही एक रचना है मत्त विलास प्रसन्न, ठीक है। मत्त विलास प्रसन्न महेंद्र वर्मन की है, इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान रखिएगा। और पुलकेशिन द्वितीय को हराया था नरसिंह वर्मन प्रथम ने, जो कि अपने पिता का बदला लेने के लिए। अगला प्रश्न कि सेबी की स्थापना 1988 में की गई थी। सेबी की स्थापना 1988 में की गई थी, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिए इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट वन है कि पैंगोंग तसो झील, पैंगोंग तसो झील ये लद्दाख के अंतर्गत देखने को मिलता है। पैंगोंग तसो झील लद्दाख में स्थित है। तो देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतने सारे क्वेश्चंस हमारे पास थे जो कि gk gs के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं। आप इनको अच्छे से याद रखिए और इसकी पीडीएफ को हम Telegram पर डालते हैं, तो आप Telegram को ज्वाइन करके रखिए, वहाँ पे आपको मिल जाएगा, पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और आप प्रिंट आउट कराना चाहें तो करा सकते हैं, ठीक है। और जैसे कि मैं आपको स्टार्टिंग में बताया, कुछ कुछ जो पॉइंट्स हम लोग क्वेश्चंस में छोड़ते हैं, क्वेश्चंस बन सकता है वहाँ से, आप उसको पीडीएफ में मेंशन करिए, या फिर अगर आप क्वेश्चंस को लिखते हैं अपने कॉपी पे तो कॉपी में मेंशन करिए, सर्च करके, खोज करके बुक से, ठीक है। तब जा कर के आप इस सीरीज का अच्छे तरीके से लाभ उठा पाएंगे। और इस वीडियो के रिगार्डिंग या फिर अगर आपके माइंड में कोई भी सवाल रहता है तो आप नीचे कमेंट ज़रूर करिए, कमेंट बॉक्स खुला रहता है, हम आपके सारे कमेंट्स को पढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर करिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। हम मिलते हैं आपके साथ इसी प्रकार के किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.